Welcome दोस्तों टू न्यू वीडियो। दोस्तों मेरे पास आ गया एक नया रिचार्जेबल स्टडी लैंप। ये है फिलिप्स की तरफ से, PHILIPS Cosmos. मुझे इतना याद आ रहा है मैंने किसी भी रिचार्जेबल स्टडी लैंप का इतना बड़ा बॉक्स ओपन नहीं किया अभी तक, तो इसको ओपन करते हैं चलिए बिना टाइम वेस्ट किए। सो बॉक्स को ओपन करने के बाद यहाँ पे तीन पार्ट्स देखने को मिल जाता है। सबसे पहले चार्जिंग केबल, उसके बाद है ये हमारा मेन रिचार्जेबल लैंप, एंड इसके बाद ये वाला एक पार्ट आपको दिख रहा होगा, ये यहाँ पे फिक्स हो जाएगा जो कि एक पेन स्टैंड का काम करेगा। सो दिखा देता हूँ थोड़ा पास से। सो कुछ नहीं है, इसको ऐसे थोड़ा प्रेस करना है। सो थोड़ा सा प्रेस किया और ये as a pen stand set हो गया है। अभी इसके ऊपर का प्लास्टिक हटा लेते हैं, जैसे मोबाइल के ऊपर से कवर हटाते हैं। सो इसके ऊपर प्लास्टिक दिया गया है, सो इसको हटा लिया। एंड एक चीज़ है यहाँ पे सामने दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं फिलिप्स का जो ब्रांडिंग है वो ब्रांडिंग दिया गया है। और बैक साइड में थोड़ा सा पास से दिखा देता हूँ, ये है इसका back side. And back side थोड़ा सा ओपन कर लेंगे, देख लेंगे क्या क्या है बैक साइड में। सो ये जो शटर है ना, इसको थोड़ा अप करना पड़ेगा। ये जो शटर यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, थोड़ा पास से दिखा देता हूँ। सो थोड़ा सा अप करूँगा। सो इसमें दो बड़े बड़े रिचार्जेबल बैटरी दिए गए हैं, देख सकते हैं। ये हमारा जो नॉर्मल रिचार्जेबल बैटरी रहता है वो बिल्कुल भी नहीं है, ये अलग बैटरी है। इसका नंबर भी मैं बाद में आपको प्रोवाइड कर दूंगा एंड इसका भी Best buy Link में डाल दूंगा। बाई चांस अगर आप ले रहे हैं या फिर आपका ये बैटरी वैसे तो ख़राब नहीं होता, लेकिन बाई चांस कभी ख़राब हो गया, ये एक चीज़ मतलब ये जो चीज़ है ना, ये बहुत अच्छा दिया गया है कि रिचार्जेबल बैटरी इसका जो दिया गया है ये ख़राब भी हो जाए, इसका स्पेसिफिक रिचार्जेबल बैटरी आप बाहर से ख़रीद के भी यूज़ कर सकते हैं। सो इसको क्लोज़ कर देता हूँ मैं। अभी बात कर लेते हैं फ्लेक्सिबिलिटी की। तो ये दो पार्ट में फ्लेक्सिबल है। सो सबसे पहला ये जो टॉप वाला पोर्शन देख रहे हैं ना, देखिए ये ऊपर चला गया एंड अभी ये देखिए नीचे हो गया। सो अराउंड 180 डिग्री फ्लेक्सिबल है, लेकिन 180 डिग्री का काम नहीं है क्योंकि जो बैक साइड है, बैक साइड में कोई क्यों ऐसा करेगा। सो ये जो हिस्सा है ये भी फ्लेक्सिबल है और ये जो हिस्सा है थोड़ा सा घुमा के दिखा देता हूँ, ये जो हिस्सा है ना यहाँ से भी फ्लेक्सिबल है।
सो इसको भी ऐसे सामने की तरफ ऐसे डाउन कर सकते हैं, ऐसे अप कर सकते हैं। हाँ, ये पीछे के साइड में नहीं जाएगा, लेकिन सामने की तरफ ऐसे डाउन हो सकता है, झुक सकता है। दोस्तों एक काम करते हैं, लाइट जो है इसको मैं ऑन कर लूँगा। सो सबसे पहले इसके बैक साइड में एक ऑन ऑफ स्विच है, आपको शायद अभी दिख रहा होगा। सो ये ऑन ऑफ स्विच को अभी ये ऑफ पे है, अभी इसको ऑन कर लूँगा एंड अभी उसके बाद यहाँ पे टच करूँगा, देखिए लाइट ऑन हो गया है। एंड मेरे ख्याल से टच करके रखूँगा तो इंटेंसिटी धीरे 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 कम हो रहा है एंड टच करके रखूँगा वापस तो इंटेंसिटी धीरे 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 बढ़ रहा है। दोस्तों चलिए काम करते हैं, मेन जो Soft Box का लाइट है पहले उसको बंद कर देता हूं, तो फिर आपको अच्छे से समझ में आएगा। सो Soft Box का जो लाइट है इसको मैं बंद कर देता हूं एंड अभी इसको ऑन कर देता हूं। सो देखिए ये अच्छा खासा ब्राइट है, अच्छा खासा ब्राइटनेस प्रोवाइड कर रहा है। फ़िलहाल ये जो है ये ब्लैक है, ब्लैक मैंने डाला कि रिफ्लेक्ट ज़्यादा ना करे, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा लाइट ये स्प्रेड कर रहा है। तो ये जो हिस्सा है ये तो अच्छे से इल्यूमिनेट कर रहा है एंड थोड़ा सा ऊपर ऐसा करूँगा ना तो इतना सारा पूरा टेबल भी कवर हो जाता है इससे। हाँ, इंटेंसिटी ये जो हिस्सा है इतना तक ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पे भी चलने लायक है। एक काम करता हूँ, इंटेंसिटी को थोड़ा सा कम कर लेता हूँ। तो इंटेंसिटी धीरे धीरे देखिए कम हो रहा है, कम हो गया इंटेंसिटी एंड इंटेंसिटी को फिर से बढ़ाएंगे। सो टच करके रखूँगा, देखिए इंटेंसिटी धीरे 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 इंटेंसिटी अभी फिर से बढ़ गया है। सो देख सकते हैं। सो सिंपल चीज़, सिंगल टच में off on off on and long touch में इंटेंसिटी कम, इंटेंसिटी ज़्यादा। सो लॉन्ग टच इंटेंसिटी अभी ज़्यादा है, कम हो रहा है एंड छोड़ दूंगा स्विच को। अभी फिर से टच करूंगा तो इंटेंसिटी बढ़ने लगेगा, फिर से टच, देखिए इंटेंसिटी बढ़ रहा है। सो ये लैम्प जो है ये साइज़ में थोड़ा बड़ा है, थोड़ा सा प्रोफेशनल लुक देगा अगर आप आपके ऑफिस में रखोगे। दोस्तों जो ऑफिस में मैंने देखा है, ये ऑब्जर्व किया है, बहुत से लोग ऑफिस में ऐसा ऑफिस डेस्क लैंप रखते हैं, उनको वहाँ पे जो वो छोटा वाला जो लैंप होता है ना वो जमता नहीं है। So as a office lamp मैं बोल सकता हूँ ये अच्छा सूट करेगा, क्योंकि ऑफिस में बड़े बड़े लैंप देखने को मिलते हैं, मैक्सिमम नॉन रिचार्जेबल ही होते हैं, बट अगर आपको रिचार्जेबल रखना है तो ये ऑफिस में अच्छा सा दिखेगा। सो देख सकते हैं। एंड सामने की तरफ अगर ऐसे रख के मैं देखिए अभी फेस दिख रहा है, लेकिन फेस की तरफ तो रखूँगा नहीं क्योंकि लाइट जो है डायरेक्ट आइस को हिट करना नहीं चाहिए, लाइट ऐसे नीचे रहना चाहिए। अभी आप देख सकते हैं मेरे जो सामने वाला हिस्सा है ये इल्यूमिनेट कर रहा है इस हिस्से को। इसमें मैं आराम से चाहे तो पढ़ाई कर सकता हूँ। ब्लैक है, अगेन बोल रहा हूँ ब्लैक है तो रिफ्लेक्शन आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। मैं यहाँ पे अगर पेपर रख दूंगा तो आपको मालूम चलेगा लाइट कितना ब्राइट है, ब्लैक है बोल के आपको मालूम ही नहीं चल रहा है। मतलब रिचार्जेबल लैंप में बहुत ब्राइट है ये। तो चलिए अभी बात कर लेते हैं लुमिनस इंडेक्स के बारे में, ये कितना लाइट प्रोड्यूस करता है। सो दोस्तों ये प्रोड्यूस करता है 550 ल्यूमेन लाइट, जो कि अभी तक का रिचार्जेबल मेरा देखा हुआ हाईएस्ट है। मैंने इतने सारे स्टडी लैम्प का रिव्यू किया है, मगर रिचार्जेबल कैटेगरी में ये हाईएस्ट ल्यूमिनस इंडेक्स वाला लैंप है जिसका मैं अभी रिव्यू कर रहा हूँ। इससे पहले मैंने जितने सारे रिचार्जेबल लैंप रिव्यू किया है, किसी का भी ल्यूमिनस इंडेक्स इतना ज़्यादा नहीं है जो ये प्रोवाइड कर रहा है। हाँ, ऑब्वियस सी बात है, ये मुझको आंख से भी दिख रहा है कि लाइट जो है अच्छे से स्प्रेड हो रहा है। दोस्तों मेरे पास एक डायरी था, इसको मैं यहाँ पे रख दिया। कैमरा में ज़्यादा एक्सपोजर शायद दिख रहा होगा आपको, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल भी नॉर्मल है। इंटेंसिटी एकदम भी बहुत ज़्यादा नहीं है कि आइस में तकलीफ हो। दोस्तों मैं चाहता हूँ इस लैंप के साथ कुछ टेस्ट करूँ, लेकिन अभी टेस्ट करना सही नहीं रहेगा क्योंकि अभी अभी मैंने इसको अनबॉक्स किया है, मुझे मालूम भी नहीं है अंदर कितना परसेंट बैटरी बचा है या नहीं है। सो सबसे पहले इसको फुल चार्ज कर लेता हूँ, उसके बाद इसको कुछ टेस्ट करेंगे कि अच्छे से लाइट स्प्रेड हो रहा है नहीं हो रहा है वगैरह वगैरह, बहुत कुछ टेस्ट करना है। सो सबसे पहले चलिए इसको फुल चार्ज कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स अभी मैं शूट कर रहा हूँ डायरेक्टली 5 दिन बाद, थोड़ा सा बिजी था, लेकिन इस टाइम में मैं इस लैम्प का रन टाइम अच्छे से चेक कर लिया है। सो चलिए मेन लाइट को बंद करता हूँ एंड ये लैम्प को ऑन करता हूँ। सो देख सकते हैं इसका जो इंटेंसिटी है वो तो मैं ऑलरेडी दिखाया है, लेकिन ये टेबल के ऊपर अच्छे से स्प्रेड होता है या नहीं होता है इसके लिए तो चलिए लैम्प को थोड़ा सा ये साइड पे रखते हैं। यहाँ पे मैं एक पेपर ले देता हूँ, न्यूज़पेपर, सबको अच्छे से मालूम चलेगा। सो देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा और पीछे हो जाता हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। सो देख सकते हैं, सो यहाँ से तो इंटेंसिटी बराबर है, ये साइड में भी जा रहा है, ये साइड में भी जा रहा है। यहाँ पे पेपर का जो एंड है ना, एंड में भी मुझे बिल्कुल भी कम नहीं मतलब मालूम चल रहा है आपको।
आपको शायद मेरा फेस अभी सही से नहीं दिख रहा है, लेकिन एंड में भी मुझको यहाँ पे कम नहीं लग रहा है। हो सकता है कि कैमरा अपने से कुछ एडजस्ट कर ले, लेकिन यहाँ तक तो बिल्कुल भी सही है। हाँ, एकदम ये जो टेबल का कॉर्नर है ना, एकदम कॉर्नर में जाएंगे हल्का सा कम लगेगा। बाय the way जो टेबल क्लॉथ है वो ब्लैक है, सो लाइट जो है एकदम ही कम रिफ्लेक्ट करेगा। अगर मैं यहाँ पे थोड़ा ब्राइट कलर का टेबल क्लॉथ रखता तो लाइट और रिफ्लेक्ट करता था, लेकिन आपको अच्छे से समझ में आए इसके लिए ऐसा मैंने रखा है। लाइट को भी थोड़ा सा फेस की तरफ कर रहता हूँ, सो देख सकते हैं वैसे तो नहीं रहता है, वैसे ही रहेगा, लेकिन जो लाइट जो है ये कॉर्नर तक बहुत इजीली पहुंच रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है। बाय the way थोड़ा सा मैं बैक में जाता हूँ, सो ये देख सकते हैं ये जो डायरी है मैं दिखा नहीं पा रहा हूँ, ये भी ये जो जगह है ना इसको भी कवर कर रहा है। ये एक रिचार्जेबल लैंप है, बट इसमें दो लोग आसानी से बैठ के पढ़ाई कर सकते हैं। मैं इधर बैठा हूँ, ऑपोजिट साइड में कोई बैठ जाएगा तो आराम से पढ़ाई कर सकता है। या फिर हम लोग जब भी पढ़ाई करते हैं तो दो बुक एक कॉपी, या फिर एक बुक दो कॉपी, मतलब दो तीन बुक्स ऐसे रहते हैं, कॉपीज ऐसे रहते हैं, तो ऐसे ही हम लोग मतलब सब कुछ लेके पढ़ाई करते हैं। तो वो सिचुएशन में भी आप इजीली पढ़ाई कर सकते हो। या फिर मैं ग्रुप स्टडी की बात करूँ, वैसे तो जो बड़े बड़े लैंप है, वाईफाई वाले जो लैंप है उसमें ग्रुप स्टडी हो जाता है। नॉर्मल रिचार्जेबल लैंप में ग्रुप स्टडी झट से होता नहीं है, लेकिन एक ऐसा रिचार्जेबल लैंप है जिसमें ग्रुप स्टडी भी पॉसिबल है। एक आदमी इधर एक आदमी उधर, दो आदमी आराम से पढ़ाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये लाइट का एलईडी का कलर क्या है दोस्तों, इसमें जो एलईडी दिया गया है वो है वाइट कलर का, 6500 केल्विन। दोस्तों इसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं, जो वाइट है वो वाइट ही रहेगा। सो देख सकते हैं ये वाइट है, इसमें यही सिर्फ सिंगल कलर दिया गया है। सो इसका एलईडी का जो कलर है आप चेंज नहीं कर सकते हैं। अभी बात कर लेते हैं रन टाइम के बारे में। इसको एक बार पूरा चार्ज करने के बाद कितना टाइम ये चल जाएगा। दोस्तों कंपनी के हिसाब से ये 2.5 घंटे तक रन टाइम दे देगा। एंड मैंने इसको अच्छे से टेस्ट किया, मुझे जो रन टाइम मिला है वो 4 मिनट ज़्यादा ही मिला है। मुझे जो रन टाइम मिला है वो है 2 our 34 minutes. उसके बाद ये लैम्प जो है बंद हो गया था। एक चीज़ अच्छा और यूनिक है, मैंने रन टाइम टेस्ट करने के दौरान इसको मैं नोटिस किया, ये जो लैंप है जिस इंटेंसिटी पे ऑन होता है उसके बाद शायद 1 या 1.5% ड्रॉप होगा, ज़्यादा ड्रॉप नहीं होगा, उसको भी ड्रॉप नहीं बोल सकते। उसके बाद कंटिन्यूअस सेम इंटेंसिटी में चलता रहता है एंड 2.5 घंटे बाद ये डायरेक्ट बंद हो जाता है। इंटेंसिटी जो है वो कम नहीं होता है। दोस्तों मैंने पहले भी बताया है, दूसरा एक लैंप है उसको छोड़ के इंडियन मार्केट में अभी जितना सारा रिचार्जेबल लैंप है हर एक में वो प्रॉब्लम आता है कि इंटेंसिटी यहाँ पे स्टार्ट होता है, ऐसे डाउन होते रहता है, 1 घंटे बाद ऐसे धीरे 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 हर सेकेंड, हर मिनट छोड़िए, हर सेकेंड थोड़ा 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 करके इंटेंसिटी ड्रॉप होते रहता है। लेकिन वो इस लैम्प में बिल्कुल भी नहीं है। इस लैम्प में फिलिप्स वालों ने वो चीज़ को समझा, वो जो इशू है उसको समझा, उन्होंने टेक्नोलॉजी अच्छे से डाल दिया है। तो ये लैम्प इंटेंसिटी सेम इंटेंसिटी में कंटिन्यूअस चलते रहता है एंड 2.5 घंटे बाद डायरेक्टली बंद होता है। ये जो चीज़ है ये मुझको बहुत अच्छा लगा। इससे पहले इंडियन मार्केट में एक रिचार्जेबल लैंप है जो कि ये टेक्नोलॉजी देता है, लेकिन उसके बाद मार्केट में कम से कम 20 से 30 ब्रांडेड अच्छे अच्छे रिचार्जेबल लैंप आए, लेकिन उन सब में वो जो इंटेंसिटी का प्रॉब्लम था वो दिखने को मिलता था, लेकिन वो प्रॉब्लम इस लैंप में नहीं है। What is about the charging time? Company की तरफ से बताया गया है इसका जो चार्जिंग टाइम है ये है 3 आवर्स 30 मिनट्स। दोस्तों एक अच्छा चीज़ मैं बताना चाहूँगा, ये जो लैंप है चार्जिंग इंडिकेटर के थ्रू आपको बता देता है कब ये लैंप चार्ज हो रहा है, कब चार्ज कंप्लीट हो गया है। दोस्तों मैक्सिमम लैंप में ये प्रॉब्लम रहता है कि इंडिकेटर तो बताता है कि चार्ज हो रहा है, लेकिन चार्ज कंप्लीट हो जाता है ना तो कोई इंडिकेशन देता नहीं है। रिचार्जेबल लैंप में मेजोरिटी में ये प्रॉब्लम है, लेकिन अभी धीरे धीरे जो नए लैंप्स आ रहे हैं उसमें ये सुधार देखने को मिल रहा है। एंड फिलिप्स बहुत पहले से ये काम कर रहे हैं। फिलिप्स के जो रिचार्जेबल लैंप है मोस्ट ऑफ देम ये बता देता है। इसमें भी ऐसा है, जब ये चार्ज हो रहा होगा इसके बैक साइड में एक जगह है, मैं इनसाइड में फोटो डाल के दिखा दूंगा, इसके बैक साइड में एक जगह है वहाँ पे रेड लाइट दिखेगा आपको, मतलब चार्ज हो रहा है। एंड जब भी ग्रीन लाइट जल उठेगा मतलब चार्ज कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे माइक्रो यूएसबी केबल के लिए पोर्ट दिया गया है, सो देख सकते हैं। सो आप अपना फ़ोन का जो चार्जर है उससे इसको चार्ज कर सकते हैं, आपके Laptop के थ्रू चार्ज कर सकते हैं, आपके पावर बैंक के थ्रू चार्ज कर सकते हैं इसको। दोस्तों अभी बात कर लेते हैं डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में। दोस्तों पहले ही मैं सिनेमैटिक में दिखा चुका हूँ, फिर भी बता देता हूँ, इसका जो डिज़ाइन है बहुत ही अच्छा है, ऑफिस में रखने के लायक है। दोस्तों मोस्टली जो लोग हैं वो ऑफिस में थोड़ा सा बड़ा लैंप रखते हैं, मोस्टली वो नॉन रिचार्जेबल ही होता है, रिचार्जेबल बहुत कम होता है, लेकिन ये रिचार्जेबल है। यहाँ पे देख सकते हैं ये जो स्टैंड है ये सेंटर में नहीं दिया गया है, साइड में दिया गया है, थोड़ा सा अलग लगता है। सो डिज़ाइन के मामले में तो ये अच्छा है। एंड अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो ये जो लैंप है ये बना है पॉलीकार्बोनेट का, मतलब प्लास्टिक आप बोल सकते हैं।
What is the wattage, कितना वाट का एलईडी इसमें दिया गया है? दोस्तों इसमें दिया गया है 5 वाट का एलईडी, लेकिन लाइट जो है अच्छा खासा लाइट ये प्रोड्यूस कर देता है। दोस्तों अभी तक मैंने जितने सारे रिचार्जेबल लैंप अभी तक रिव्यू किए हैं, शायद उसमें से ये सबसे ज़्यादा लाइट प्रोड्यूस करता है। ये प्रोड्यूस करता है 550 ल्यूमेन लाइट। ऑन पेपर तो यही है। बहुत सारे ऐसे रिचार्जेबल लैंप है जो कि अच्छे खासे लाइट तो प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन कंपनी ये खुल के नहीं बताती कि कितना ल्यूमेन लाइट प्रोड्यूस करता है। लेकिन यहाँ पे फिलिप्स ने खुल के कहा है कि हमारा जो लैंप है वो 550 ल्यूमेन लाइट प्रोड्यूस करता है। अभी तक मैंने जितने सारे रिव्यू किए हैं उसमें शायद ये सबसे ज़्यादा है। What is about the warranty? दोस्तों इस लैंप के साथ आपको मिल जाएगा कंपनी की तरफ से पूरे 1 साल का वारंटी। एक सवाल बार बार आता है, can I use it while charging, क्या मैं इसको चार्ज में डाल के यूज़ कर सकता हूँ? दोस्तों मैंने जो बॉक्स पाया है उसमें तो इसका डिटेल कुछ नहीं लिखा है, लेकिन अभी तक मैंने जितने सारे रिव्यूज़ किए हैं, इतने सारे रिचार्जेबल लैम्प देखे हैं, उस हिसाब से मैं बोल सकता हूँ एज सच कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं आता है। अगर आपको लॉन्ग आवर्स पढ़ाई करना है तो इसको चार्ज में डाल दो, आप आराम से पढ़ाई कर सकते हो। जो बॉक्स है उसमें कोई नोटिफिकेशन ऐसा नहीं था कि आप इसको ऐसा यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से आप अदर रिचार्जेबल लैम्प की तरह इसको भी चार्जिंग में डाल के यूज़ कर सकते हैं। एक लैम्प के बारे में सिर्फ पॉजिटिव बात करेंगे, नेगेटिव बात नहीं करेंगे, ये तो हो नहीं सकता। इसका भी जो नेगेटिव पॉइंट है वो मुझे डिस्कस करना पड़ेगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो नेगेटिव पॉइंट है, ये थोड़ा बड़ा साइज में है एंड उतना फ्लेक्सिबल नहीं है। तो आप अगर सोचोगे कि इसको बैग में डाल लेता हूँ, कहीं पे जाके पढ़ाई करूँगा, तो हो सकता है बैग में ये टूटने का चांसेस है। सो ये देख सकते हैं, ये दो ही जगह ऐसे बेंड होगा। सो ये खोल लेंगे तो ऐसे आएगा, लेकिन ये बैग के अंदर ये इतना छोटा है नहीं एंड ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा ऐसा जो स्टैंड है ये बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल है, ऐसा भी नहीं है। तो ये पोर्टेबल तो मैं बिल्कुल भी नहीं कहूँगा। अगर सेकेंड पॉइंट की बात करूँ तो लैम्प को थोड़ा ओपन कर लेता हूँ। सो एक सर्टेन पॉइंट है, यहाँ तक तो सही है, यहाँ तक भी सही है, लेकिन एक सर्टेन पॉइंट के बाद अगर आप बेंड करोगे तो देखिए ये ऐसा गिरने का चांस रहेगा। ऐसा कोई क्यों ही करेगा, लेकिन फिर भी नेगेटिव पॉइंट है तो मैंने बता दिया है।
दोस्तों देख सकते हैं ये PHILIPS Cosmos लैम्प का बॉक्स है एंड यहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है मेड इन इंडिया। सो ये एक मेड इन इंडिया लैम्प।
अभी इसका एक और पॉजिटिव पॉइंट की बात करूंगा। सो ये बैक साइड दिख रहा है आपको, तो चलिए ओपन कर लेते हैं। दो बैटरी दिख रहा है, ये दोनों रिचार्जेबल बैटरी है। सो मैं ओपन कर लेता हूँ। ये अपना नॉर्मल रिचार्जेबल बैटरी नहीं है, ये अपना अलग से मिलता है। इसका भी मैं Best buy Link डाल दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। ये एक बैटरी है 1500 mAh, ये है 1500 mAh, मतलब टोटल इसमें आपको 3000 mAh का बैटरी दिखने को मिल रहा है। आप लोगों को एक चीज़ पे डाउट होगा कि 3000 mAh का बैटरी दिया है लेकिन बस 2.5 घंटे चलता है। दोस्तों 2.5 घंटे कंटिन्यूअस सेम इंटेंसिटी पे, और वो भी 550 ल्यूमेन लाइट प्रोड्यूस करके। दूसरा कोई भी लैंप ये नहीं देता है कि 550 ल्यूमेन भी लाइट प्रोड्यूस कर रहा है, साथ ही साथ इंटेंसिटी को भी वो मेंटेन कर रहा है, वो ड्रॉप इंटेंसिटी ड्रॉप नहीं हो रहा है दोस्तों। स्टार्टिंग में 1 या 1.5% होता है लेकिन वो नेग्लिजिबल है, उसको छोड़ दो, उसके बाद इंटेंसिटी ड्रॉप नहीं होता है। मैंने खुद टेस्ट करके देखा है। सो ये जो चीज़ है ये बहुत ज़्यादा यूनिक है। सो इंटेंसिटी एकदम से कम भी नहीं होगा तो आपके आइज़ के ऊपर उतना कुछ इफेक्ट पड़ने का चांस भी नहीं है। तो ये जो चीज़ है ये मुझे बहुत अच्छा चीज़ लगा है। एंड ये इंटेंसिटी को मेंटेन करने के लिए ही शायद ये 3000 mAh का बैटरी दिया गया है, नहीं तो इतना इंटेंसिटी में वो भी 550 ल्यूमेन लाइट के साथ वो मेंटेन नहीं हो पाता था। तो बैटरी जो है बैटरी अच्छा खासा दिया गया है। एंड ये जो बैटरी है ये अगर ख़राब हो जाए, ये तो रिचार्जेबल है, ये अगर ख़राब हो जाए तो इसको भी आप ऑनलाइन परचेस कर सकते हो, शायद आपको लोकल शॉप में भी मिल जाएगा। ये जो बैटरी है जो नंबर दिया गया है, मैं एक काम करता हूँ, इसका भी जो Best buy Link रहेगा ना ये जो बैटरी का, वो भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मान लीजिए आप ये लैम्प लेते हैं, कंपनी का जो वारंटी है 1 साल वो भी चला गया, उसके बाद जाके इसका जो बैटरी है प्रॉब्लम करने लगा, इधर आप यूज़ नहीं कर रहे हो, आप रख दिया कहीं पे, बैटरी डैमेज हो गया। वैसे तो मतलब जल्दी होता नहीं है ऐसा, लेकिन फिर भी मान लीजिए बैटरी ख़राब हो गया तो आपको लैम्प फेंकना नहीं पड़ेगा, सिर्फ इसका बैटरी जो है वो चेंज कर लो, लैम्प चलता रहेगा। मतलब really I am impress with this lamp. कहाँ से खरीदे ये लैम्प, कहाँ मिलेगा ये लैम्प? दोस्तों इस लैम्प का Best buy Link मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चाहे तो वो Best buy Link पे क्लिक करके सबसे अच्छे प्राइस में इसको परचेस कर सकते हैं। Thank you guys for watching this video, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा क्योंकि बहुत सारे नए वीडियोस आने वाले हैं।